नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग भी अच्छे होंगे। दोस्तों, आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। आप लोग बार बार पूछ रहे थे ना कि सर एसएससी सिलेक्शन पोस्ट ट्वेल्थ का वैकेंसी कब जारी किया जाएगा। ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे। दोस्तों, इस बार बहुत ही अच्छा खासा वैकेंसी रहने वाला है। पिछले बार की तुलना में भी यहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। कुल मिलाकर के यहाँ पे छप्पन सौ उनचालीस पदों पर यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को संपूर्ण जानकारी बताने वाला हूँ कि आप लोग का ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया कब से स्टार्ट हो रही है, आपका एग्जाम कब होने वाला है, योग्यता क्या रहने वाला है, एज क्या रहने वाला है, सारे डाउट को क्लियर करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। दोस्तों, सिलेक्शन पोस्ट ट्वेल्थ का जो वैकेंसी निकाला जाता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा निकाला जाता है, यानी एसएससी के द्वारा निकाला जाता है। दोस्तों, आप लोग को पहले यहाँ पे दिखाए थे पेपर कटिंग, आप लोग को भी आगे दिखाने वाले हैं। यहाँ पे कुल मिलाकर के देख सकते हैं इस बार जो है छप्पन सौ उनचालीस पदों के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। दोस्तों, इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर बात करें तो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया आप लोग को एक फरवरी से ही स्टार्ट होने वाला था। जी हाँ दोस्तों, आपको एक फरवरी से ही स्टार्ट होने वाला था, तो किसी कारणवश अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। लेकिन दोस्तों, आप लोग को एक सप्ताह के अंदर में इसका ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। वही दोस्तों, यहाँ पे एग्जाम डेट भी घोषित कर दिया गया है। आपका एग्जाम जो है मई में होने वाला है और सात से नौ मई के बीच में आपका एग्जाम होगा। दोस्तों, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है अगर फरवरी अगर मिड से स्टार्ट होती है तो आपको मार्च में एंड हो जाएगी। दोस्तों, एडमिट कार्ड तो आपको एग्जाम से एक सप्ताह पहले जारी किया जाता है। एप्लीकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पे जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को यहाँ पे सौ रुपये, अदर कैटेगरी के यहाँ पे कोई भी चार्ज नहीं लगता है। आप पेमेंट ऑनलाइन कर सकते हैं या एसबीआई चालान से भी कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें वेरियस पोस्ट होते हैं। यहाँ पे आपको टेंथ लेवल, ट्वेल्थ लेवल, उसके बाद आईटीआई हो गया, डिप्लोमा हो गया, बीटेक हो गया, इंजीनियरिंग हो गया, सारे कैटेगरी के यहाँ पे वैकेंसी जारी किए जाते हैं। दोस्तों, एज क्राइटेरिया देख लेते हैं। यहाँ पे सभी के जो एज जो काउंट किए जाते हैं एक सात दो हज़ार चौबीस से काउंट किया जाएगा। मिनिमम आपको टेंथ ट्वेल्थ लेवल के पोस्टों के लिए आपको अठारह साल, मैक्सिमम आपको तीस साल होगा। एज रिलैक्सेशन आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल के अनुसार मिल जाएगा, यानी ओबीसी को यहाँ पे तीन साल मिलता है, यानी आप तैंतीस साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एस सी एस टी कैंडिडेट हैं तो आपको पाँच साल मिलेगा, यानी पैंतीस साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वही दोस्तों, ग्रेजुएशन लेवल की अगर बात करें तो यहाँ पे जो मिनिमम एज होता है इक्कीस साल होता है और मैक्सिमम तीस साल होता है। यहाँ भी आप लोग को सेंट्रल गवर्नमेंट रूल के अनुसार आपको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। दोस्तों, एजुकेशन Qualification आप लोग को बताएं कि यहाँ पे वेरियस पोस्ट होते हैं, जिसमें आपको टेंथ के भी पोस्ट होते हैं, ट्वेल्थ वाले भी पोस्ट होते हैं, ग्रेजुएशन के भी होते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन के भी होते हैं, आईटीआई के भी होते हैं, डिप्लोमा के, बीटेक के, ईटीसी बहुत से। दोस्तों, यहाँ पे कुल मिलाकर के पाँच सौ से ज़्यादा भी प्रकार के यहाँ पे वैकेंसी जारी किए जाते हैं, जो कि आगे आप लोग को बताएंगे। दोस्तों, यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपको यहाँ पे सिंपल एक सीबीटी होगा जो सभी का कॉमन होगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन लेवल के अगर दे रहे हैं तो आपको ग्रेजुएशन लेवल में होगा, टेंथ लेवल वाला के टेंथ लेवल में होगा, ट्वेल्थ वाला, सारे के आपके अलग अलग कैटेगरी होंगे। उस कैटेगरी में आपको सीबीटी वन कंडक्ट कराया जाएगा। उसके बाद दोस्तों स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट अगर जो पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, जैसे आपने टाइपिंग वाला पोस्ट आप अप्लाई किया तो आपके लिए वहाँ पर टाइपिंग देना होगा। अगर आप अगर टेंथ के आप एम टी एस की अप्लाई की है तो उसके लिए कुछ नहीं देना होगा। उसी प्रकार दोस्तों ग्रेजुएशन लेवल के कुछ पोस्टें हैं, उसके बाद इंजीनियरिंग के जो कुछ पोस्टें हैं, आई टी आई, डिप्लोमा के हैं, तो दोस्तों इन सारे कुछ पोस्टों में है आपको स्किल टेस्ट देने पड़ते हैं।
तो दोस्तों आप लोग ऑफिशियल अपडेट भी देख लीजिए, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पेपर में भी आया है एसएससी छप्पन सौ उनचालीस पदों पर भर्ती, 28 तक आवेदन, 6 से 8 मई तक परीक्षा। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एग्जाम डेट भी घोषित कर दिया गया है। यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया था कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ओर से छप्पन सौ उनचालीस पदों पर यहाँ पे एसएससी सिलेक्शन फेज 12 का नोटिफिकेशन जारी किया जा रहा है, जिसका ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है 1 फरवरी से, जहाँ दोस्तों 1 फरवरी से स्टार्ट होने वाला है। और दोस्तों ये जो आवेदन की प्रक्रिया है 28 फरवरी तक चलेगा। लेकिन दोस्तों किसी टेक्निकल वजह से ये नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, क्योंकि इसमें बहुत से प्रकार के पोस्ट होते हैं। कुल मिलाकर देखें तो लगभग पिछले बार 519 प्रकार के यहाँ पे पोस्ट जारी किए गए थे, आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये जो होता है सारा प्रोसेस होता है ऑनलाइन होता है, तो कोई टेक्निकल के कारण यहाँ पे अभी ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है। आपको एक सप्ताह के अंदर में इसका ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है कि आप लोग किस प्रकार के पोस्ट होते हैं, जैसे टेंथ होते हैं, बारहवीं होते हैं, ग्रेजुएशन होते हैं, अन्य कैटेगरी के आप लोग यहाँ पे अन्य कैटेगरी के यहाँ पे और पोस्ट होते हैं, जो कि आपके आगे इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। दोस्तों पोस्ट डिटेल्स देख लीजिए, इसमें वेरियस पोस्ट होते हैं, कुल मिलाकर के 500 से भी अधिक प्रकार के पोस्ट होते हैं। और दोस्तों सबसे खास बात है इसमें बहुत से अभ्यर्थी कम पार्टिसिपेट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे 500 प्रकार के पोस्ट है, इन्हीं को समझ में नहीं आता है कि कौन से पोस्ट के अप्लाई करें। और दोस्तों कुछ पोस्टें जो होते हैं ऐसे जहाँ पे अभ्यर्थी भी नहीं मिल पाते हैं, यहाँ दोस्तों खाली पड़ जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को ध्यानपूर्वक सभी जितने भी पोस्ट हैं आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन अपने हिसाब से चूज करना है और आपको फिल करना है। ये आपको नहीं देखना है कि इसमें एक सीट है या दो सीट है या दस सीट है या पाँच सीट है। दोस्तों यहाँ पे कई एक बार देखने को मिला है कि एक सीट है लेकिन मालूम चला कि इस पोस्ट के लिए कोई भी अभ्यर्थी अप्लाई नहीं किए। किन्हीं पोस्ट के लिए अगर दो चार पोस्ट है उसमें बीस पर अभ्यर्थी अप्लाई कर रहे हैं, तीस अभ्यर्थी अप्लाई कर रहे हैं, इस कंडीशन में वहाँ पे कंपटीशन लेवल काफ़ी ही कम चला जाता है। दोस्तों आप लोग बता दूँ कि मेरा एक दोस्त का जो सिलेक्शन हुआ है आउट ऑफ टू में मात्र उसके आए थे पैंसठ नंबर। जी हाँ दोस्तों पैंसठ नंबर आए थे टेक्निकल में और उसको यहाँ पे फाइनल रूप से सेलेक्ट हुआ, आज जॉब भी कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि 200 में से यहाँ पे मात्र 30 परसेंट भी उनको नंबर यानी क्वालिफाइंग मार्क्स पर उनका सिलेक्शन हुआ था। तो दोस्तों इसमें आप लोग ये नहीं देखिएगा कि कम पोस्ट है, आप लोग को अपने क्वालिफिकेशन के अनुसार जरूर भरिएगा, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा नहीं होता है। कुछ पोस्टें होंगे जहाँ पे सीटों की संख्या ज़्यादा होंगे, वहाँ पे अभ्यर्थी भी ज़्यादा होंगे, तो उसका कट ऑफ मार्क काफ़ी हाई जाएगा। लेकिन दोस्तों जिसमें दो सीटें होते हैं, चार सीटें होते हैं, पाँच सीटें होते हैं, वहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। और दोस्तों इसमें पोस्टों की लेवल देख सकते हैं, लेवल सिक्स लेवल सेवन का भी पोस्ट देखने को मिलता है, लेवल वन से लेकर लेवल सेवन तक यहाँ पे आप लोग को दिखा रहा हूँ, अभी देख सकते हैं। देखिए कुछ पोस्टें जो है ना यहाँ पे लेवल सेवन का है, लेवल सिक्स के तो मैक्सिमम पोस्ट देखने को मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे लेवल वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, सभी प्रकार के यहाँ पे पोस्ट देखने को मिलते हैं। आप यहाँ पे देख लीजिए, आपको यहाँ पे जोन बाई भरा जाता है। जैसे मैं यहाँ पे देख रहे हैं एन डब्ल्यू आर रीजन हो गया, उसके बाद में ए सी आर रीजन हो गया, सारे यहाँ पे देख लीजिए एन डब्ल्यू आर हो गया, यहाँ पे सारे जितने भी एन डब्ल्यू आर में यहाँ पे वैकेंसी है यहाँ पे पूरा मेंशन किए गए हैं। इसका डिपार्टमेंट भी यहाँ पे देख सकते हैं, इस टेक्निकल असिस्टेंट का हो गया, डिपार्टमेंट कौन है, सेंट्रल ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट हो गया, हर एक प्रकार के यहाँ पे पोस्ट देखने को मिलते हैं। और जोन वाई भी देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए सब एन आर डिवीजन के अंतर्गत आ गया, यहाँ पे आपका पोस्ट कोड हो गया।
तो दोस्तों बहुत ही अच्छा है, अगर आप यहाँ पे ध्यानपूर्वक स्टडी करके आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो आपको सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाएगा। जो दोस्तों आप एसएससी के पेपर देते हैं और वहाँ पे देख सकते हैं लाखों की संख्या में अभ्यर्थी फाइट करते हैं और यहाँ पे कटअप भी काफ़ी हाई जाता है। लेकिन दोस्तों अगर इसमें आप ध्यान देकर के अच्छे तरीके से फॉर्म अप्लाई कर दी, पोस्ट का अलग सिलेक्शन करके आप कर ली, तो दोस्तों आपको यहाँ पे सिलेक्शन हो सकता है। देख सकते हैं कुल मिलाकर के पाँच सौ उनचास प्रकार के, जी हाँ दोस्तों साढ़े पाँच सौ पचास प्रकार के यहाँ पे पोस्ट है। इसमें यहाँ पे देख सकते हैं पिछले बार जो वैकेंसी जारी किया गया था तिरपन सौ उनहत्तर जारी किया गया। जी हाँ दोस्तों पिछले बार जो वैकेंसी जारी किया गया था तिरपन सौ उनहत्तर था, लेकिन इस बार यहाँ पे देख सकते हैं आपको छप्पन सौ उनचालीस पोस्ट है। अच्छा खासा पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं, उसी प्रकार इस बार भी आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे पूरा ओवरऑल देख लीजिए। अब आप लोग को यहाँ पे syllabus भी बता देता हूँ। तो दोस्तों इन सभी पोस्टों के लिए जितने भी टेंथ लेवल के हैं, ट्वेल्थ लेवल के हैं, ग्रेजुएशन लेवल के हैं, सबको दोस्तों यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। जैसे अगर आप यहाँ पे टेंथ लेवल के पोस्ट भरे हैं तो आपको सीबीटी अलग होगा, ट्वेल्थ लेवल वाला अलग होगा और यहाँ पे जो ग्रेजुएशन लेवल वाला का होगा उसका अलग होगा। उसके बाद में जिन पोस्टों के लिए यहाँ पे स्किल टेस्ट है आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा। और दोस्तों कुछ पोस्ट यहाँ पे टेक्निकल के हैं तो दोस्तों उससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे और syllabus देख लीजिए, यहाँ पे कुल मिलाकर सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके लिए आपको साठ मिनट यानी एक घंटा का समय दिया जाएगा और आपको एक प्रश्न दो अंकों का होगा। यहाँ पे देख सकते हैं जनरल इंटेलिजेंस यानी रीजनिंग का यहाँ पे पच्चीस प्रश्न पूछे जाएंगे, पचास नंबर के होंगे। जनरल वाले पच्चीस क्वेश्चन होंगे पचास नंबर के, मैथ पच्चीस क्वेश्चन होंगे पचास नंबर के, इंग्लिश होंगे पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर के होंगे। कुल मिलाकर के यहाँ पे दो सौ अंकों का यहाँ पे पेपर होगा। आपको अगर अगर आप गलती करते हैं तो आपको जीरो पॉइंट फाइव जीरो यहाँ पे आपको नेगेटिव मार्किंग है, यानी एक क्वेश्चन गलती करते हैं तो आधे नंबर आपको काट लिए जाएंगे। दोस्तों आप लोग को बता दिए कि जिन पोस्टों के लिए यहाँ पे टाइपिंग है, इंग्लिश में आपको पैंतीस वर्ड पर मिनट मांगा जाएगा, हिंदी में आपको तीस वर्ड पर मिनट मांगा जाएगा। दोस्तों पोस्टिंग एंड लोकेशन की बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग बता दिया कि जोन वाइज यहाँ पे वैकेंसी आता है और सभी स्टेटों का रहता है। तो दोस्तों आप कौन से लोकेशन पर फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उसी हिसाब से आपको यहाँ पे पोस्ट अलॉट किया जाएगा। जैसे आप लोग एन डब्ल्यू आर में भर दिए तो दोस्तों एन डब्ल्यू आर में जितने भी स्टेट आते हैं वहाँ पर आप लोग को यहाँ पे जॉब करने के लिए भेजा जाएगा। वही दोस्तों अगर आप सी आर रीजन में, सेंट्रल रीजन में जाकर फॉर्म अप्लाई करते हैं तो सेंट्रल रीजन के अंदर जितने भी स्टेट आते हैं उनमें आप लोग का यहाँ पे जॉब करने के लिए भेजा जाएगा। दोस्तों जॉब प्रोफाइल आप लोग बता दें इसमें वेरियस पोस्ट हैं। आपको यहाँ पे जिस प्रकार से पोस्ट सेलेक्ट किए उसके अनुसार आपको यहाँ पे जॉब प्रोफाइल रहने वाला है। अगर आप एमटीएस के लिए अप्लाई किए हैं तो आप लोग को पता ही है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे क्लर्क के लेवल के है, यहाँ पे ऑफिसर रैंक के भी है, इंचार्ज रैंक के है, इंस्पेक्टर रैंक के है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जॉब पर डिपेंड करता है आपका जॉब प्रोफाइल। सैलरी दोस्तों आप लोग को बता ही दिए लेवल वन से लेकर स्टार्ट हो रहा है और लेवल यहाँ पे सेवन तक का पोस्ट है। तो दोस्तों अगर लेवल वन में भी आप ज्वाइन करते हैं तो मिनिमम कम से कम आप लोग को बत्तीस हज़ार के आसपास में सैलरी देखने को मिलेगा। और दोस्तों वही सेवन पर आप लेवल सेवन पर आप सेलेक्ट होते हैं तो आप समझ सकते हैं आपका जो इन हैंड सैलरी होगा आपको अस्सी हज़ार के आसपास में होगा। तो दोस्तों यहाँ पे सैलरी भी अच्छा खासा रहने वाला है, जॉब प्रोफाइल भी अच्छा है, आपको प्रमोशन भी टाइम टू टाइम मिलेगा, तो और क्या चाहिए। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे जब नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उसमें मैं एक वीडियो बनाऊंगा और आप लोग बता दूंगा कि टेंथ लेवल के कौन कौन पोस्ट भर सकते हैं, टेक्निकल वाला कौन भर सकते हैं, ग्रेजुएशन लेवल वाला कौन कौन भर सकते हैं और कहाँ पे आप अप्लाई करने पर आपको सफलता मिलेगी। तो दोस्तों आगे वीडियो जरूर बनाएंगे, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी, भी प्रेस करके रखें जिससे समय फिर आप लोग को वीडियो मिल सके। तो दोस्तों यही अपडेट था, आपको अपडेट कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।